Hello my dear students, welcome back to one more class. आज की इस क्लास में हम स्टडी करने वाले हैं numericals बेस्ड ऑन हम numericals based on elevation in boiling point temperature. Students, हमने प्रीवियस क्लास में elevation in boiling point temperature ये कॉन्सेप्ट स्टडी कर चुके हैं और उस कॉन्सेप्ट के बेसिस पे ही आज हम numericals जो है वो सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहला न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। ये न्यूमेरिकल आप यहाँ देख सकते हो, ये NCERT सॉल्व एग्जाम्पल और वैसे भी ये एग्जाम्पल सीबीएसई 2013 में हमसे पूछा गया है। तो अब देखो इसका Solution हम स्टार्ट करेंगे। जब ये Solution स्टार्ट करेंगे इसके साथ में ही मैं आपको ये भी बताऊंगी कि जब हम बोर्ड एग्जाम में इसका आंसर लिखते हैं तब हमारे किस किस पॉइंट कहाँ कहाँ पे हमें मार्क्स मिलते हैं और कहाँ कहाँ पे हमारे मार्क्स डिडक्ट हो सकते हैं। तो सबसे पहले जब भी कोई हम न्यूमेरिकल, अ, देखते हैं तो उस वक्त पे हमें न्यूमेरिकल के में जो गिवन क्वांटिटीज़ है वो लिखने की हमें हमेशा हैबिट होनी चाहिए। तो चलो न्यूमेरिकल देखते हैं कि कौन सा न्यूमेरिकल है ये। क्या कहा गया है यहाँ पर कि 18 ग्राम ऑफ ग्लूकोज, ग्लूकोज का फॉर्मूला भी दिया हुआ है, 18 gram of glucose C six H twelve O six is dissolved in 1 K G of water in saucepan. At what temperature will water boil under 1.013 bar pressure? Given Kb for water is 0.52 kelvin kg per mole. तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे कि जो क्वांटिटीज़ दी गई है, तो यहाँ पर हमें केबी की वैल्यू दी है। केबी की वैल्यू कितनी है? 0.52 केल्विन केजी पर मोल। ठीक है, उसके बाद में देखो हमारा फर्स्ट लाइन, अ, रीड करते हैं, उसमें कहा गया है कि 18 gram of glucose is dissolved in 1 KG of water. It means यहाँ पर सोल्यूट जो, जो है वो है ग्लूकोज। तो सोल्यूट तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, मास ऑफ सोल्यूट कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में मास ऑफ सोल्यूट दिया है और जिसको हम डब्ल्यू बी भी कहते हैं। अ, यहाँ पर हमें सोल्यूट का वेट दिया है तो वो हम हो जाएगा जब डब्ल्यू बी और ये कितना है 18 ग्राम। ठीक है, तो यहाँ पर मास की जगह हम वर्ड यूज़ करेंगे, यहाँ पर हम वर्ड यूज़ करेंगे वेट ऑफ सोल्यूट। क्या वर्ड यूज़ करेंगे हम, वेट ऑफ सोल्यूट। ठीक है, तो ये 18 ग्राम दिया हुआ है। उसके बाद में दिया हमें देखो कि 1 के जी ऑफ वाटर, वाटर तो सॉल्वेंट है यहाँ पर, तो हमें वेट ऑफ सॉल्वेंट भी दिया हुआ है। Weight of solvent, weight of solvent का वेट ऑफ सॉल्वेंट क्या होता है, डब्ल्यू ए, और कितना दिया है वो हमें 1 के जी दिया हुआ है। अब नेक्स्ट हमसे क्या बोला गया, at temperature, at what temperature will water boil under 1.013 bar pressure.
अब इन्होंने हमसे ये कहा कि अगर हम इतना प्रेशर अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे कितना जो है एट कौन से टेम्परेचर पे वाटर बॉईल होना स्टार्ट होगा। अब देखो हमें एक फॉर्मूला पता है, जो फॉर्मूला हमने कल के क्लास में स्टडी किया था, और वो फॉर्मूला है delta T B is equal to W B into K B upon, यहाँ पर हम लिखते हैं M B into W A, और वहाँ पर मैंने स्पेसिफाई किया था कि अगर डब्ल्यू ए के जी में है तो आपको यहाँ सिंपली डब्ल्यू ए लिखना है, और अगर बट ये अगर ग्राम में दिया हुआ है तो आप इसको, अ, न्यूमरेटर में मल्टीप्लाइड बाय थाउजेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले डेल्टा टी बी की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, ताकि हमें पता होना चाहिए कि अगर एलिवेशन इन टेम्परेचर हो रहा है तो कितना हो रहा है। तो इसके लिए चलो सभी वैल्यूज़ रख लेते हैं। यहाँ पर डब्ल्यू बी की वैल्यू क्या है, दिया हुआ है क्वेश्चन में एटीन इंटू के बी की वैल्यू कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव टू अपॉन, यहाँ पर देखो यहाँ पर एम बी, एम बी मतलब क्या हुआ, मॉलिक्यूलर मास। देखो यहाँ पर लिख लेते हैं एम बी मतलब क्या हुआ, मॉलिक्यूलर, अ, और molar mass of solute, molar mass of solute को हम कहते हैं एम बी। तो M B molar mass of solute कितना है, ये सोल्यूट कौन सा है, C six H twelve O six, और इसका मोलार मास होता है वन एटी ग्राम। तो यहाँ पर हमने लिखा one eighty into W A, W A कितना दिया है वन। तो जब आप इसको देखो सॉल्व करके, यहाँ पर अब हम सॉल्व करते हैं तो ये आंसर आता है हमारा zero point zero five two kelvin. मतलब वहाँ पर जो इंक्रीज हुआ है, एलिवेशन हुआ है, उसका एलिवेशन में हमें आंसर कितना मिला है, zero point zero five two kelvin जो है इतना आंसर मिला है। अब देखो अब हमसे क्या बोला गया है, यहाँ पर हमसे बोला गया है क्वेश्चन में कि एट one point zero one three bar pressure, इतने प्रेशर पे, इतने प्रेशर पे हम देखेंगे boiling point of water कितना होता है, boiling point of water इतने प्रेशर पे boiling point of water कितना होता है, ये होता है थ्री सेवन थ्री केल्विन। ठीक है, अब हमें क्या निकालना है, boiling point of a solution निकालना है, क्योंकि हमने उसमें, अ, ऐड किया था, अ, सोल्यूट, तो हमें देखना है कि उसका boiling पॉइंट कितना होगा। So boiling point of solution, हम boiling point of solution कैसे निकालते हैं हम, देखो हमारे पास एक और फॉर्मूला है जो मैं यहाँ लिख देती हूँ, और वो फॉर्मूला है delta T B is equal to T. यहाँ पर हमने कल जो कल के फॉर्मूला में जो हमने स्टडी किया है उसी को हम यहाँ पर फिर से लिखेंगे। सो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, T naught B minus T B. ठीक है, तो अब देखो इसमें वैल्यूज पुट करो, डेल्टा टी बी की वैल्यू कितनी है, zero point zero five two is equal to pure water की कितने है, थ्री सेवन थ्री माइनस ये हमें, अ, Solution की, it means T B की वैल्यू निकालना है, तो ये माइन, अ, ये जो है हम सिंपली लिखेंगे T B is equal to three seven three minus, uh, plus zero point zero five two. तो आंसर जो है आ रहा हमारा three seven three point zero five two kelvin.
ठीक है, तो ये हुआ हमारा आंसर। अब देखो जब आप एग्जाम में इसको सॉल्व करोगे, राइट, जब हम एग्जाम में सॉल्व करोगे तो देखो इसकी मार्किंग कैसे होती है। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि यहाँ पर, अ, या, यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम। अ, यहाँ पर जो है देखो सबसे पहले मार्क्स किसको मिलते हैं आपको। अगर ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स के लिए आया, अगर ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स के लिए आया है तो आपको सबसे पहले तो हाफ मार्क फॉर्मूला लिखने के लिए मिलेगा। हाफ मार्क आपको यहाँ पर मिलेगा कि हमने प्रॉपर, अ, उसमें वैल्यूज़ पुट कर दी है, और वन मार्क जो है हमें यहाँ पर मिलता है for writing answer with unit, है ना। यूनिट, अ, मतलब ये होता है unit and answer, unit and answer के लिए हमें यहाँ पर मार्क्स मिलता है वन मार्क। फिर इस फॉर्मूला के लिए हाफ मार्क मिलेगा और ये फाइनल आंसर निकालने के लिए हाफ मार्क मिलेगा। तो बोर्ड एग्जाम में जब अगर हम ये मा-, ये क्वेश्चन अगर थ्री मार्क्स के लिए सॉल्व करते हैं तो इस तरीके से उसका, अ, डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ओके, चलो ये तो हमारा वन क्वेश्चन हो चुका है। अब हम सॉल्व करते हैं वन मोर क्वेश्चन। यहाँ पर देखो मैंने एक और क्वेश्चन लिया है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है देखो, अ, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि I hope आपको प्रीवियस क्वेश्चन समझ में आ गया और आपने उसको नोट डाउन करके रख लिया है। What would be the molar mass of a compound if 6.21 gram of it dissolved in 24 gram of chloroform forms a solution that has boiling point of 68.04 degree Celsius, given that the boiling point of a pure chloroform is 61.7 degree Celsius and KB for chloroform भी हमें यहाँ पर दिया गया है। अब देखो यहाँ पर हम सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमें कभी भी गिवन क्वांटिटीज सबसे पहले लिखना चाहिए। तो गिवन क्वांटिटीज में देखो यहाँ पर के बी दिया हुआ है, कितना दिया है 3.63 डिग्री, अ, अपॉन स्मॉल एम। तो इसी को हम क्या कह सकते हैं, 3.63 केल्विन के जी पर मोल, केल्विन के जी पर मोल, ये तो सिमिलर ही है। अब हमें इसमें क्या दिया गया है देखो, हमें बोला गया है कि what would be the molar mass of a compound if 6.2 gram of it, मतलब मोलार मास हमसे पूछा गया है और डब्ल्यू बी हमें दिया है कि उसका वेट कितना है 6.21। डब्ल्यू बी मतलब होता है मा-, वेट ऑफ ए सोल्यूट, ये हमें क्वेश्चन में दिया गया है। और क्वे-, क्या क्वेश्चन में दिया है देखो, हमें, अ, यहाँ पर दिया है W A is equal to 24.0 gram, ठीक, ये होता है मास ऑफ ए सॉल्वेंट, ये भी हमें दिया है और इस सिचुएशन में ग्राम में दिया है, या तो आप इसको केजी में कर सकते हो या फिर हम डायरेक्टली ग्राम में भी लेके हम फॉर्मूला में लिख-, रख के सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद में हमें दिया है delta T B, delta T B कितना दिया है हमें देखो, डेल्टा टी बी हमसे बोला गया है कि ये कितना है 68.04, ये 68.04 और साथ में ही हमें देखो डेल्टा टी बी अगर कैलकुलेट करना है तो ये कितना है, ये है हमें Solution का, ये क्या दिया है हमें Solution का, और साथ में ही हमें प्योर सॉल्वेंट का भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर minus sixty one point seven degree Celsius, तो आंसर यहाँ पर आएगा अप्रॉक्सीमेटली 6.34 केल्विन।
ठीक, अब देखो हमारा फॉर्मूला क्या कहता है, हमने जैसे प्रीवियस में, अ, स्टडी कर चुका है, हमारा फॉर्मूला ये कहता है कि delta T B is equal to K B into W B into thousand. अब मैं थाउजेंड यूज़ कर रही हूँ, क्यों? क्योंकि ये जो है ग्राम में दिया है, तो आप डायरेक्टली अगर के जी में कर देते हो तो थाउजेंड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सो इतना लिखने के बाद में हम यहाँ लिखते हैं M B into W A, but जैसे कि हमें एम बी की वैल्यू निकालना है तो इसी फॉर्मूला को हम चेंज कर लेते हैं, M B is equal to K B into W B into thousand upon यहाँ पर आ जाएगा delta T B into W A. तो चलो इसमें वैल्यूज पुट कर लो। के बी कितना दिया है क्वेश्चन में, three point six three into W B कितना दिया है, six point two one into ये कितना है thousand upon delta T B कितना दिया है हमें, हम, हम यहाँ पर, यहाँ पर आए six point three four into यहाँ पर कितना है, यहाँ पर ट्वेंटी फोर ग्राम। तो ये जब आप फाइनली इसको सॉल्व करोगे तब हमारा आंसर जो यहाँ पर आएगा वो होगा one forty eight point one five gram पर मोल। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो, अब अगर ये क्वेश्चन आया है आपका टू मार्क्स के लिए, अगर ये क्वेश्चन आया टू मार्क्स के लिए तो हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन अगर हमारा टू मार्क्स के लिए है तो टू मार्क्स के लिए क्वेश्चन जब आता है तो आपको देखो सबसे पहले तो इस फॉर्मूला को लिखने के लिए या फिर इस फॉर्मूला को लिखने के लिए यहाँ पर आपको डायरेक्टली वन मार्क मिलेगा इन दोनों स्टेप्स को मिला के। फॉर्मूला तो वन मार्क किसको मिला है, formula and putting correct value, formula and putting correct value, इसको हमेशा आपको वन मार्क मिलता है और फाइनली आंसर निकालने के लिए वन मार्क मिलता है। तो इस तरीके से आपके टू मार्क्स, अ, बोर्ड एग्जाम में काउंट किए जाते हैं। चलो अब हम देखते हैं हमारा लास्ट न्यूमेरिकल। लास्ट न्यूमेरिकल में हम देखेंगे, यहाँ पर देखिए लास्ट न्यूमेरिकल है ये, इसको सॉल्व करके देखते हैं हम क्या कह रहा है ये लास्ट न्यूमेरिकल। ये कह रहा है कि, अ, solution prepared by dissolving one point two five gram of oil, one point two five gram of oil of wintergreen, wintergreen मतलब methyl salicylate, in ninety nine gram of benzene has a boiling point of eighty point three one degree Celsius, determine the molar mass of this compound. और वहाँ पर देखो boiling point of pure benzene दिया है और साथ में केबी भी दिया है। तो चलो हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो Solution में जैसे मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि कभी भी गिवन क्वांटिटीज़ लिखना चाहिए। गिवन क्वांटिटीज़ में सबसे पहले हम केबी की वैल्यू लिख लेते हैं, कितनी दी है two point five three kelvin KG पर मोल, ठीक है, ये वैल्यू दी गई है। सेकेंड वैल्यू हमें डब्ल्यू बी पता है, यहाँ पर W B it means weight of a solute, कितना दिया है वन पॉइंट टू फाइव ग्राम।
नेक्स्ट क्या दिया गया है हमें, डब्ल्यू ए दिया गया है। डब्ल्यू ए कितना है, ninety nine point, ninety nine point zero gram दिया है। इसको मैं अगर के जी में पहले ही कन्वर्ट कर लेती हूँ तो ये इस तरीके से के जी में भी कन्वर्ट हो सकता है। इसे मैंने पहले भी बताया, या तो आप पहले कर लो या फिर आप इसको बाद फॉर्मूला में भी कर सकते हो। तो डेल्टा टी बी कितना है, देखो यहाँ पर डेल्टा टी बी के लिए हमें सबसे पहले तो क्या दिया है, यहाँ पर boiling पॉइंट दिया गया है हमें। boiling पॉइंट कितना है Solution का, यहाँ पर दिया है 80.31 माइनस यहाँ पर क्या होगा, प्योर बेंजीन का कितना दिया है, प्योर बेंजीन का दिया है 80.10 और इसीलिए यहाँ पर आंसर निकलेगा 0.21 केल्विन। ये डिग्री सेल्सियस में दिया है, राइट, ये डिग्री सेल्सियस में दिया है, यहाँ पर जो दिया है डिग्री सेल्सियस, और ये हो जाएगा 0.21 केल्विन। ठीक, अब देखो इसके बाद में चलो अभी हम सभी पूरी वैल्यूज पुट करते हैं। अब हमें इसमें क्या निकालना है, मोलार मास निकालना है। तो मोलार मास के लिए हमारा फॉर्मूला क्या होता है, molar mass is equal to, यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर देखो molar mass is equal to हम लिखते हैं K B into W B upon, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर delta T B into W A, ये फॉर्मूला हुआ। इस फॉर्मूला में पूरी वैल्यूज पुट करो, 2.53 इंटू 1.25 अपॉन यहाँ पर ये कितना आया आंसर, 0.21 इंटू 0.099 के जी। अगर ये के जी में नहीं होता तो मैं ऊपर उसको बाय हंड्रेड बाय थाउजेंड हम इसको कर देते और यहाँ पर हमारा फाइनल आंसर आएगा 152.12 ग्राम पर मोल। तो अगर ये भी क्वेश्चन हमारा आता है टू मार्क्स के लिए, ऐसे जनरली ये बहुत सिंपल है इसलिए इसका टू मार्क्स के लिए क्वेश्चन आ सकता है, और इन केस अगर ये थ्री मार्क्स के लिए आया तो आपके इस वैल्यू के लिए हमेशा आपको वन मार्क मिलेगा ये यहाँ कैलकुलेट करने के लिए। फिर फॉर्मूला जो है, फॉर्मूला और पुटिंग वैल्यूज़, इसके लिए आपको वन मार्क मिलेगा। And last answer with correct unit, unit के मार्क्स हमेशा डिडक्ट होते हैं। आंसर विथ करेक्ट यूनिट, इसके लिए आपको हमेशा यहाँ पर जो मिलेगा वो मिलेगा वन मार्क, राइट। तो इस तरीके से हम जो है यहाँ पर आ, समझ सकते हैं कि जो Elevation in boiling पॉइंट है उसको हम किस तरीके से न्यूमेरिकल बेस्ड पे सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आई होप आप सभी को समझ में आ चुके हैं कि numericals किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो thank you students and have a good day ahead.